आज हमारे साथ है रादिश्याम जादव जी जो की बहुत बड़े समाज से भी है और समाज को एलिए हमेशा काम करने के लिए हमेशा तात पर रहते हैं आज इनसे पूछना चाहेंगे कि आर्थिक मंदी बहुत तेजी से बढ़ रही है लोग के पास रोजगार नहीं है लोग पैंक करप्ट होते जाना पिस पर क्या कहेंगे मैं आप से कहना चाहूंगा मैं सीधे सीधे बहुत कम सब्दों में इसको आपको समझाना चाहता हूं कि इस देश के बड़े लोग जो इस देश के आर्थिक इस्तिति को खतम करने का काम करें सरकार के साथ मिलके जैसे चंद लोगों ने इस देश के आदेश अधिक पैसे लेकर इस हिंदुस्तान से और इस देश के एरोप्लेन से बाहर चले गए और इस देश की सरकारें देखती रह गही और कोई गरीब मजदूर 20-30-30,000 अगर ले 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 लोन सरकार से पैसा ले ले तो तुरंद सुस्थाने क यह देश को लेकर जाएगा और लकप में डालने का काम करता है और उजगार की हाल देख रहे हैं सारी चीज इस देश में विप्राइवेट हो रहा है तो मैं तो यह भी कहूंगा इसी मंदी में की देश के सांसरों विधाय को भी तंखा प्राइवेट से मिलना चाहिए और इस देश में बताइए तमाम ऐसी विवस्था है जो सरकार को उससे लेना देना नहीं है यह से लेकर कोई सरकार को खुद नहीं मालूम है कि मेरा इस्तिती मेरे देश का स्युद्ध क्या है तो मैं देश के नागरिक से भी निविदन करूँगा कि बहुत ज़्यादा सरकार से हटके हम लोग को इस देश के बारे में सोचना है और जो सरकार कर रही है तो आने वाला दिन में सरकार को आप सबक नहीं सिखाएंगे तो इस तरह अगर देश को ले जाएंगे तो देश कहां जाएगा अब इसके बारे में हम कलपणा नहीं कर सकते हैं अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूटें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पैप